हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर Cric Crak स्टूडियो से लाइव एंड एक्सक्लूसिव आ गए हैं आपके बीच में एक और शो लेकर। और ये शो नहीं, ये फैंटेसी शो है और फैंटेसी शो में आपको बहुत कुछ फैंटेसी टिप्स के तौर पे हम कहीं ना कहीं देने वाले हैं और साथ ही हम आपको मैच प्रीव्यू के तौर पे भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा फायदा करेगी। तो दोस्तों बिल्कुल बिना स्किप किए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ऑन that note, चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए मैं सबसे पहले स्वागत कर लेता हूं मेरे साथी होस्ट और दोस्त आयुष भाई का। आयुष भाई, स्वागत है आपका शो में।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया उवैस भाई। आज हम चर्चा करने वाले हैं ट्राई सीरीज में के फाइनल को लेकर, जो कि खेला जाएगा न्यूजीलैंड बनाम पाकिस्तान। जी हाँ, दो बड़ी ही टीमें और इनके बीच में फाइनल खेला जाएगा। और इसके बीच यार बांग्लादेश अपना कैंपेन खत्म कर चुकी है, वो भी विनलेस यार, एक मुकाबला नहीं जीत पाई, तो पता नहीं क्या मनोबल लेके जाएंगे बहरहाल वर्ल्ड कप के अंदर। लेकिन हाँ, यहाँ पे फाइनल खेला जाएगा न्यूजीलैंड बनाम पाकिस्तान को लेकर। चलिए कुछ जानकारी देने के लिए बढ़ते हैं आगे।
तो जैसे कि आयुष भाई ने कहा कि यह ट्राई सीरीज और ट्राई सीरीज खेली जाएगी बांग्लादेश सीरीज, जिसमें बांग्लादेश अपना एक भी मुकाबला जीतने में कामयाब नहीं हो पाई और शून्य के साथ एक गोल्डन डक कहूंगा कि इस सीरीज को एंड करने में कामयाब हुई है। टॉप पे रही न्यूजीलैंड और पाकिस्तान की टीम खेलेगी अगला फाइनल।
जी बिल्कुल सही बात है यार। अगर हम बात करें तो मुकाबला खेला जाएगा हे-, हेगली ओवल क्राइस्टचर्च में। बैलेंस विकेट रहेगी और कल के दिन के अंदर ना सनी वेदर देखने को मिलेगा, sun will be out and साथ ही साथ यार एवरेज स्कोर यहाँ पे 155 160 के आसपास है, तो हाई स्कोरिंग एनकाउंटर हो सकता है।
जी बिल्कुल, हाई स्कोरिंग एनकाउंटर इसलिए हो सकता है क्योंकि बाउंड्रीज बड़ी ज़रूर है लेकिन लंबी नहीं है। और अगर हम बाउंड्री लेंथ की बात किए तो मैक्सिमम 78 मीटर्स की बाउंड्री है और आजकल जिस तरह की Cricket देखने का मौका मिल रहा है ना, मतलब 78 मीटर्स is nothing यार। अस्सी से 80 मीटर से नीचे कौन छक्का मारता है।
जी बिल्कुल, और साथ ही साथ यार ये अपडेटेड पॉइंट्स टेबल जिसमें न्यूजीलैंड के भी 6 पॉइंट, पाकिस्तान के भी 6 पॉइंट, दोनों ही टीमें 3-3 मुकाबले जीती और बांग्लादेश रही विनलेस इस मुकाबले के अंदर, इस श्रृंखला के अंदर। चलिए आगे चलते हैं और सबसे पहले आपको लेके चलते हैं जो होस्ट नेशन है ना न्यूजीलैंड, उसकी प्रेडिक्टेड प्लेइंग 11 की तरफ। तो उवैस भाई सीधा चर्चा करते हैं कीवीज को लेकर, क्या कहेंगे यार, पिछले मुकाबले में कप्तान बाहर थे, क्या इस मुकाबले में कप्तान की वापसी होने वाली है?
देखिए, कप्तान ने रेस्ट किया क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी उनको खेलना है, तो इसलिए उन्होंने सोचा कि क्वालिफाई तो ऑलरेडी हो चुके हैं तो थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं। इस, इस मुकाबले में ज़रूर वापस आएंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट मुकाबला है। और आ, मैं कहूँगा न्यूजीलैंड की टीम हो चाहे पाकिस्तान की टीम हो, जीत के साथ ही इस टूर्नामेंट से आगे की तरफ चलेंगे क्योंकि अगला आ, जो पड़ाव है ना वो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, सबसे बड़ा पड़ाव जिसके लिए ये सब मेहनत कहीं ना कहीं की है। तो शुरुआत न्यूजीलैंड की टीम की अगर बात करें तो फिन एलन और डेवन कॉनवे, वो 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 what a batsman they are. मतलब आ, दोनों ने कसम खाई हुई है कि एक साथ नहीं चलना है, लेकिन हाँ इंडिविजुअली दोनों ने परफॉर्मेंस करके दिखाई है। पहला मुकाबला फिन एलन के नाम रहा, दूसरा मुकाबला डेवन कॉनवे के नाम रहा, फिर तीसरे मुकाबले में फिर फिन एलन वापस आए और तीनों दोनों ने मिलकर एक इक्वल नंबर ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशंस कहीं ना कहीं करके दिखाया है। साथ ही आपको बता दूं कि डेवन कॉनवॉय इस मुकाबले में, इस इस टूर्नामेंट में अब तक टॉप स्कोरर रहे हैं। चार मुकाबलों में 219 रन्स बना चुके हैं, एवरेज है 109 की और स्ट्राइक रेट रहा है 130 का।
जी बिल्कुल, और ऑन the other hand अगर हम फिन एलन की बात करें तो सिक्स्थ हाईएस्ट रन स्कोरर, चार मुकाबलों में 123 रन यार, और बढ़िया काम करके दिखाया है। उसके बाद नंबर तीन पे kane williamson, पिछले मुकाबले में आराम किया, मार्टिन गप्टिल को जगह दी, लेकिन इस मुकाबले में वापसी करते नजर आएंगे। उसके बाद नंबर चार पे ग्लेन फिलिप्स, अगेन सातवें नंबर के हाईएस्ट रन स्कोरर, चार मुकाबले 101 रन, एक मुकाबले में इनको मैन ऑफ the match का खिताब भी मिला है। तो फैंटेसी के लिहाज से यार नंबर चार पे बहुत क्रूशल बल्लेबाज रहने वाले हैं और बढ़िया काम करके दिखा सकते हैं वो इस भाई इस फाइनल मुकाबले के अंदर।
और मैं एक बार फिर कहूंगा, नंबर चार की जो पोजीशन होती है वो बिल्डअप पोजीशन होती है स्कोर की तरफ ले जाने के लिए। तो नंबर चार पे ग्लेन फिलिप्स अपना रोल बखूबी जानते हैं और काफी अच्छी Cricket खेलते हुए अभी तक नजर आए हैं, लगातार अपनी टीम के लिए रन्स बना रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है इस सीरीज में ही नहीं, आने वाला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी हर टीम के ऊपर भारी पड़ने वाले हैं। साथ ही लोअर डाउन द ऑर्डर अगर बात करूं, लोअर मिडिल ऑर्डर की, आ, तो उसमें आपको जो है मार्क चैपमैन और जेम्स नीशम नजर आ रहे हैं। जिमी नीशम की अगर बात करूं, वो वो what a player he is, bowling में चैंपियन, बॉलर बैटिंग में चैंपियन और बहुत ही अच्छा कंट्रीब्यूशन इन्होंने करके दिखाया है।
बिल्कुल यार, सहमत हूँ आपकी बात से। जिमी नीशम की हमने गेंदबाजी की जो कैपेबिलिटी है हम जानते हैं किस प्रकार से वो गेंदबाजी भी कर सकते हैं, विकेटें भी निकाल सकते हैं और बल्ले से भी यार बहुत काबिलियत है। आ, यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर हम जिमी नीशम की बात करें तो, तो दोनों तरीके से ही can be very useful. अगर हम और नीचे चले, माइकल ब्रेसवेल, ये खिलाड़ी का नाम पिछले कुछ समय से बहुत ज़्यादा निकल के आ रहा है। ग्रैंड लीग में यार लोग भर भर के इनको कप्तान बना रहे हैं क्योंकि इनका रवैया ही कुछ इस प्रकार का है। और साथ ही साथ इस श्रृंखला के अंदर थर्ड हाईएस्ट विकेट टेकर, चार मुकाबले छह विकेटें, बहुत ही यूजफुल खिलाड़ी। पिछला मुकाबला भी जो न्यूजीलैंड ने ग्रुप स्टेज में लास्ट एक मुकाबला खेला था उसके अंदर मैन ऑफ द मैच भी बन के आए थे। तो अगेन फैंटेसी के लिहाज से वेरी वेरी की प्लेयर ओवैस भाई।
बिल्कुल, साथ ही आपको बता दूं कि ब्रेसवेल की अभी इस इस टूर्नामेंट के अंदर जो ट्राई सीरीज है इसके अंदर बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है, लेकिन अगर मौका मिला तो ये भी लंबे लंबे छक्के लगाने की काबिलियत रखते हैं। तो आप माइकल ब्रेसवेल को भूल नहीं सकते हैं अपनी टीम के अंदर से। तो Michael Bracewell is a top most player. आगे की तरफ चले, गेंदबाजी की बात करें अगर न्यूजीलैंड की, तो जो बल्लेबाजी का हाल है बिल्कुल सिमिलर गेंदबाजी का भी हाल है। Tim Southee, what a player he is, top performer रहे हैं इस टूर्नामेंट में और नंबर वन रैंकिंग पे भी थे अंटिल कल वसीम जूनियर ने एक विकेट लेके अपने आप को टॉप पे ले आए। हालांकि आपको बता दूं कि पाकिस्तान के वसीम जूनियर और टिम साउदी साथ साथ विकेट्स के साथ नंबर वन और नंबर टू पोजीशन में नजर आ रहे हैं। उसी के साथ साथ स्पिन की कैटेगरी में Sodhi, what a player is, किसी भी कंडीशन में गेंदबाजी कर सकते हैं और इनकी काबिलियत जो ये बॉल जब इनकी बॉल स्किट करती है और जो उछाल मिलता है इनको, वो मैं कहूंगा कहीं ना कहीं इनको स्पेशल बनाता है दूसरे स्पिनर से।
बिल्कुल यार, तो इतने ऊंची कदकाठी के हैं, ऊपर से कहीं ना कहीं ज्यादा स्पिन के ऊपर रिलाई नहीं करते, अपनी हाइट का फायदा उठाते हैं, उस जो ओवैस भाई ने कहा जैसे उस स्किड का फायदा उठाते हैं, थोड़ा सा पेस का फायदा उठाते हैं, अनिल कुंबले की याद दिलाते नजर आते हैं यार ईश सोधी। एंड कहीं ना कहीं नौ मुकाबले तीन विकेटें ये निकाल चुके हैं, तो very crucial player. Tim Southee पिछले मुकाबले में कप्तान भी थे क्योंकि हम जानते हैं कि यार kane williamson ने आराम किया पिछले मुकाबले के अंदर और बढ़िया काम कर रहे हैं यार, सात विकेटें, मतलब यार फैंटेसी के लिहाज से तो गेंदबाज मतलब यार पच्चीस पच्चीस पॉइंट दिला दिला के मजे करवा रहे हैं सभी यूजर्स के यहाँ पे।
और बाकी लोअर डाउन द ऑर्डर और दो गेंदबाजों की बात करें तो नंबर वन टी ट्वेंटी बॉलर रह चुके ट्रेंट बोल्ट और उसके साथ साथ एडम मिल्ने, इन दोनों ने भी कहर ढाया हुआ है। और यार मतलब जिस तरह के ये गेंदबाज है ना, मतलब गेंदबाजी यूनिट मैं सोच रहा हूँ जिनका भी सामना इनके साथ होने वाला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, जिन टीम्स का सामना होगा, they should be mentally prepared enough, क्योंकि एक तरफ से ट्रेंट बोल्ट का पेस, दूसरी तरफ से टिम साउदी का स्विंग, फिर ईश सोधी अपनी गेंदबाजी से कहर ढाएंगे और उसके बाद एडम मिलने बाकी काम करके दिखाएंगे। तो ये थी न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन का हाल। और अब आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं without wasting any time Pakistan playing eleven, जो कि मतलब इन्होंने भी मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाया हुआ है। स्टार्ट करेंगे babar Azam, the number one T twenty batsman, और उसके साथ साथ मोहम्मद रिजवान। हालांकि नंबर वन ऑफिशियल रैंकिंग में मोहम्मद रिजवान है, बट uh, मैं कहूंगा babar azam भी कम नहीं है किसी से। जिस तरह की फॉर्म इन्होंने पिछले कुछ मुकाबलों में दिखाई, uh, चर्चा में रहे थे, एक विराट कोहली से कंपैरिजन करना स्टार्ट कर दिया गया था लोगों की तरफ से।
बिल्कुल और बिल्कुल यार, बिल्कुल सही समय पे फॉर्म पकड़ा है इन्होंने। पिछले कुछ समय से इनके बल्ले से भी रन नहीं आ रहे थे, लेकिन इस श्रृंखला की अगर हम बात करें, second highest run scorer Pakistan के हाईएस्ट रन स्कोरर, चार मुकाबले एक सौ सत्तर, एक सौ सतहत्तर रन लगाए हैं, यानी कि 177 रन लगा चुके हैं पिछले चार मुकाबलों के अंदर। तो वेस भाई मतलब ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, बिल्कुल सही टाइम पे कप्तान ने फॉर्म पकड़ लिया है।
बिल्कुल, साथ ही मोहम्मद रिजवान की बात करूं तो वो इस टूर्नामेंट पे नंबर तीन पर रहे हैं, तो नंबर दो पे babar azam, नंबर तीन पे रिजवान, और मात्र babar azam से दस रन पीछे है। एक सौ सड़सठ रन इन्होंने भी बनाए हैं और तकड़ी फॉर्म में नजर आ रहे हैं और टॉप टॉप प्लेयर हैं, टॉप कंटेंडर हैं आपकी कोई भी टीम से, चाहे वो ग्रैंड लीग की हो चाहे स्मॉल लीग की हो।
जी बिल्कुल यार, सहमत हूं आपकी बात से। उसके नंबर तीन पे चले शान मसूद, टेक्निकली साउंड बल्लेबाज हैं, टेस्ट Cricket इन्होंने ज़्यादा खेली है, टी ट्वेंटी में अभी नए नए आए हैं, लेकिन उसके बावजूद यार इन्होंने इस मुकाबले में, इस श्रृंखला के अंदर चार मुकाबलों में अनफॉर्चुनेटली केवल 45 रन, लेकिन धीरे धीरे अपने आप को बेहतर किया है और ग्रैंड लीग के लिहाज से ये आपके लिए बहुत अच्छी पिक हो सकते हैं, क्योंकि नंबर तीन पे आते हैं यार बैटिंग करने, तो अगर एक मैच में भी क्लिक कर गए तो आपका तो फैंटेसी के लिहाज से आपकी तो बल्ले बल्ले हो जाएगी यार।
जी हाँ, साथ ही बता दूं, देखिए अभी सीरीज में ज़रूर नजर आ रहे हैं आपको शान मसूद, लेकिन जहां तक चर्चों चर्चों में इस टाइम जो एक खबर बनी हुई है वो यही है कि फ़खर ज़मान टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वापसी करेंगे पाकिस्तान की टीम में और वो नंबर तीन पे खेलते हुए नजर आएंगे। तो बहरहाल अभी हम इस सीरीज़ की बात कर रहे हैं तो नंबर तीन पे शान मसूद का परफॉर्मेंस बैलेंस्ड है, आ, मतलब सौ एक सौ बीस की स्ट्राइक रेट से अच्छा खासा स्कोर कहीं ना कहीं करके दिखा देते हैं। लेकिन नंबर चार की जो बल्लेबाज खेल रहा है ना, मुझे बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट नजर आ रही है पाकिस्तान की तरफ से, क्योंकि Haider Ali is the bestest player जो कि नंबर चार पे इस समय पाकिस्तान के लिए पास में परफॉर्म करते नजर आए, लेकिन इनकी जगह पे खिलाया जा रहा है शादाब खान को।
जी बिल्कुल यार, मतलब हैदर अली टेक्निकली एक और साउंड बल्लेबाज टी ट्वेंटी में अच्छा काम करके दिखाया है, लेकिन फिर भी यार आप शादाब खान को लगातार प्रमोट कर रहे हैं, आप क्या इंडिकेशन दे रहे हैं कि ये रणनीति अगर आप वर्ल्ड कप में भी रखेंगे तो आपकी टीम के लिए दिक्कत परेशानियां खड़ी होंगी। लेकिन चलिए, जैसे ओवैस भाई ने कहा हम इस श्रृंखला की बात कर रहे हैं, तो यार नंबर चार पे हैदर अली का नाम जरूर आ रहा है, लेकिन एक बार फिर से हो सकता है क्या पता शादाब खान को उतार दिया जाए, अब ये तो वक्त के साथ ही पता चलेगा। लेकिन हैदर अली यार वेरी वेरी क्लासी बैट्समैन, मजेदार बल्लेबाज हैं, अगर नंबर चार पे आते हैं तो आपके लिए ये भी फैंटेसी के लिहाज से बहुत बढ़िया काम करके दिखा सकते हैं। उसके बाद इफ्तिखार अहमद आसिफ अली इतना कंट्रीब्यूशन इनका रहा नहीं है, फैंटेसी के भी लिहाज से ज़्यादा पॉपुलर प्लेयर्स रही नहीं है और मतलब यार ठीक है टीम में है, लेकिन ना टीम के लिए ज़्यादा कुछ कंट्रीब्यूशन निकल के आ रही है, ना ही फैंटेसी के लिहाज से।
भाई बैटिंग आई नहीं रही ना, बैटिंग आएगी तो आएगा ना, मतलब शादाब खान को आप नंबर चार पे खिला लेते हैं और वो अंत तक खेल के जाते हैं।
वही वही
तो इसी के चक्कर में इस सीरीज के अंदर कुछ बड़ा नाम नहीं कमा पाए, लेकिन ओवरऑल अगर आप आंकड़ों की तरफ जाएंगे तो ये दोनों खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, खासतौर पर इफ्तिखार अहमद मेरे पर्सनल फेवरेट है, इन्होंने साबित किया है is just a number और बढ़िया काम तरीके, मतलब जिस तरह से ये बल्लेबाजी करते हैं, बड़ी बड़ी हिट्स लगाते हैं, I am in love with his batting in the lower order. साथ ही आगे की तरफ चले तो मोहम्मद नवाज, शादाब खान, ये आपको इसमें दिख रहे हैं, लेकिन इस सीरीज में नंबर चार पे खेलते हुए नजर आए हैं। उसके अलावा बॉलिंग की अगर बात करें तो Pakistan on the top, Mohammad Wasim junior, सात विकेट्स इन्होंने भी निकाली हैं और अपनी टीम के लिए कहर ढाया हुआ है। उसके साथ साथ हारिस रऊफ को पिछले मुकाबले में रेस्ट दिया गया था, पिछले दो मुकाबलों से वो खेलते हुए नजर नहीं आ रहा है। I think क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को कंसिडर किया गया है इसीलिए उनको नहीं खिलाया गया, बट क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मैच है मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि शायद वापसी हो सकती है। मैं आपको एक बार फिर बता दूं हमारे व्यूअर्स को कि ये जो प्रेडिक्टेड इलेवेंस आपने देखी है ये पिछले इस सीरीज के सारे मुकाबलों के कंपैरिजन में बनाई गई है। हो सकता है कि टॉस के बाद कुछ बदलाव हो, अगर कोई बदलाव होगा तो निश्चित तौर पे हमारे Telegram Channel पे आपको अपडेट मिल जाएगी। उसके लिए आपको हमारे Telegram Channel का हिस्सा बनना होगा, जिसका लिंक आपको अभी अभी डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दिया गया है, तो आप जाइएगा उसको और फॉलो कर लीजिएगा। साथ ही जैसे मैंने कहा Mohammad Wasim junior number one position पे सात विकेट के साथ, उसके अलावा मोहम्मद हसनैन बढ़िया काम करते के नजर आ रहे हैं टीम के लिए, और उसके अलावा नसीम शाह पिछले दो मुकाबलों में ही खेलते हुए नजर आए, ज्यादा काम इन्होंने नहीं किया बट एवरेज तरह के गेंदबाज हैं और मैं कहूंगा कि अच्छी सीम के साथ, और मुझे बहुत ज्यादा इंप्रेस किया था इन्होंने खासतौर पे जब इंडिया के खिलाफ इन्होंने बॉलिंग करी थी एशिया कप में, आई I was in love, जिस तरह से रॉ पेस इनके अंदर है, जिसके अंदर, क्योंकि यार देखिए जब नया नया जवान खून आता है ना तो मतलब एक अलग ही जोश दिखाता है, तो जोश है उनके अंदर और क्षमता भी है आगे बढ़ने की।
जी एशिया कप में जी जोश अलग निकल के आता है।
तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं नसीम शाह आने वाले समय में पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे। तो ये थी दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन जिसकी चर्चा आपने आपके साथ की है। अब आते हैं मुद्दे की बात पे, और मुद्दे की बात है ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन और स्मॉल लीग कॉम्बिनेशन, जिसके लिए हमने ये वीडियो बनाई है। तो जल्दी से चलते हैं straight forward grand league combination की तरफ, जिसमें कप्तान हमने बनाया है ब्रेसवेल को, जो बहुत ही खतरनाक फॉर्म में नजर आ रहे हैं। छह विकेट्स इन्होंने निकाल चुके हैं और अपनी टीम के लिए मतलब कमियां पूरी कर रहे हैं अपनी टीम की गेंदबाजी में। मतलब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा सुकून मिल रहा होगा, खासतौर पर kane williamson को ये सोचते हुए कि हाँ मेरे पास एक और बॉलर है जो कि बढ़िया काम कर सकता है। साथ ही वाइस कैप्टन की तरफ अगर आप जाएंगे तो हमने शादाब खान को बनाया है, जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले हमारे हमसे आपने सुना कि नंबर चार पे बैटिंग कर रहे हैं, मतलब यूजुअली तो ये नंबर छः पे बैटिंग करने के लिए आते हैं, नंबर सात पे आते हैं, लेकिन इस सीरीज में नंबर चार पे बैटिंग करते हुए नजर आए और चार ओवर भी करा रहे हैं। तो जब चार पे बैटिंग और चार ओवर करें तो क्यों ना आप वाइस कैप्टनसी की कंटिन्यूसी में आए।
जी बिल्कुल दोस्तों, अगर आप लोगों को बढ़िया जानकारी मिल रही है, कुछ सीखने का मौका मिल रहा है, वीडियो को लाइक करें। बाकी कुछ भी चेंजेस होते हैं अगर टॉस के बाद तो आपको मिल जाएंगे हमारे Telegram Channel पे, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया है और कमेंट सेक्शन में पिंड भी है, तो जरूर जाके ज्वाइन कर लीजिएगा फॉर एनी फाइनल अपडेट्स। बहरहाल अभी हम आपसे चर्चा कर रहे हैं ग्रैंड लीग की टीम को लेकर।
ब्रेसवेल यार यहाँ पे कहीं ना कहीं छह विकेटें, शादाब खान ने अच्छे खासे रन लगा चुके हैं और गेंदबाजी भी कर रहे हैं। अब अगर हम विकेट कीपर सेक्शन की तरफ चलें, फिन एलन भी वहां पे बढ़िया रन लगा रहे हैं, मोहम्मद रिजवान के बल्ले से भी जो है रन निकल रहे हैं, डेविन कॉनवे तो हाईएस्ट रन स्कोरर इस श्रृंखला के अंदर। तीनों ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आप मिस नहीं कर सकते किसी भी तौर पर। और अब kane williamson भी, हालांकि जैसे हमने बात करी पिछले मुकाबले में रेस्ट दिया गया, ये इस मुकाबले में कमबैक करने वाले हैं यार। आप भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या मार्टिन गप्टिल को ड्रॉप करके kane williamson को लेके आया जा सकता है, हारिस रऊफ को पाकिस्तान की टीम की तरफ से लेके आया जा सकता है, क्योंकि हारिस रऊफ ने दो मुकाबले खेले हैं और दो मुकाबले चार विकेटें निकाली हैं उन मुकाबलों के अंदर, तो जरूर बताइएगा।
जी बिल्कुल, विकेट कीपर्स में जैसे कि बताया कि डेविन कॉनवॉय, मोहम्मद रिजवान और उसके साथ साथ फिन एलन आपके लिए टॉप परफॉर्मर रहेंगे। तो आप इनको ग्रैंड लीग हो, स्मॉल लीग हो, कोई भी लीग हो, आप इसमें अपना अपने प्लेयर बना सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा रन गेटर हैं अभी तक। डेविन कॉनवॉय 200 से ऊपर रन बना चुके हैं, 170 के करीब आ, आ, उन्होंने मोहम्मद रिजवान ने रन बनाए हैं और फिन एलन भी लगभग 130 के करीब इस सीरीज में रन बना चुके हैं। उसके अलावा बैटिंग की तरफ चलें तो kane williamson सौ एक सौ दस की स्ट्राइक रेट से नंबर तीन पर बैटिंग कर रहे हैं और अपने साथी बल्लेबाजों का मनोबल बढ़ा रहे हैं, उनका साथ निभा के, क्योंकि वो जानते हैं यार उनको रिस्क लेने की जरूरत नहीं है, वो रन बनाना जानते हैं तो वो स्ट्राइक रोटेट करते हैं, सामने वाला रन बना रहा है और इसी इसी के साथ ही जो न्यूजीलैंड की टीम है वो बढ़ रही है।
और ग्रैंड लीग के लिहाज से यार क्रूशल खिलाड़ी भी निकल के आते हैं, तो ग्रैंड लीग के लिहाज से क्रूशल प्लेयर हैं।
जी बिल्कुल।
साथ ही साथ पाकिस्तान के बल्लेबाज babar azam अगेन पाकिस्तान के highest run scorer Asia sorry ये जो श्रृंखला चल रही है इसमें नंबर दो पे चल रहे हैं, ठीक डेविन कॉनवे के पीछे। और शान मसूद, जैसे कि मैंने कहा, ग्रैंड लीग के लिहाज से बहुत क्रूशल प्लेयर हो जाते हैं। ऑलराउंडर्स की श्रृंखला की तो हमने बात करी, माइकल ब्रेसवेल और शादाब खान। चलते हैं सीधा गेंदबाजी की तरफ। ट्रेंट बोल्ट, जैसे कि कहा यार, मतलब जो पेस निकालते हैं, मूवमेंट निकालते हैं, पावर प्ले में विकेटें लेने की काबिलियत रखते हैं, साथ ही साथ डेथ ओवर्स में जो है विकेटें निकालने की काबिलियत रखते हैं, तो आपके लिए बहुत जरूरी। और नसीम शाह, मोहम्मद वसीम जूनियर, दोनों ही बिल्कुल कातिल पेस अटैक निकल के आ रहा है इन दोनों ही गेंदबाजों का।
जी बिल्कुल, देखिए नसीम शाह को इसलिए बोल रहे हैं, हालांकि दो ही विकेट इस सीरीज में लिए हैं, लेकिन हाँ क्योंकि जवान खून है, जैसे मैंने अभी कहा, बहुत जोश इनके अंदर भरा हुआ है, एक अच्छी रॉ पेस के साथ गेंदबाजी करते हैं और इनको उछाल भी मिलता है। तो जब बात न्यूजीलैंड की पिचेस की आती है तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली बाउंस आपको देखने का मौका मिलता है और इसी के चलते नसीम शाह और मोहम्मद वसीम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपकी टीम के लिए। और ट्रेंट बोल्ट तो यार मतलब है ही, मतलब मुझे ज़्यादा कुछ कहने की उनके लिए ज़रूरत नहीं है, नंबर वन टी ट्वेंटी बॉलर ऐसे ही नहीं कहा जाता है उनको। तो ये थी ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन की टीम। अब स्ट्रेट फॉरवर्ड चलते हैं स्मॉल लीग कॉम्बिनेशन की टीम की तरफ, जहां पे आपको एक बार फिर मतलब कुछ सिमिलर नजर आएगा, क्योंकि ज्यादा मैंने कहा ना ज्यादा ऑप्शंस है नहीं आपको इन दोनों टीमों के अंदर, सारे ही टॉप परफॉर्मर है। तो आपको Devon Conway, Mohammad Rizwan, Finn Allen यहां पे भी विकेट कीपिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन क्योंकि Devon Conway highest run getter है और मोहम्मद रिजवान जो है वो थर्ड हाईएस्ट रन गेटर है, तो कहीं ना कहीं इन दोनों पे दाव खेला जा सकता है।
बिल्कुल सहमत हूँ यार आपकी बात से, मतलब दोनों ही टॉप परफॉर्मर्स, दोनों के बल्ले से कंसिस्टेंटली रन्स निकल रहे हैं। बैटिंग में भी आप देखेंगे kane williamson के ऊपर भरोसा जताया जा रहा है। केवल एक चेंज है यहाँ पे, ग्लेन फिलिप्स को लेके आया गया है क्योंकि कहीं ना कहीं शान मसूद से ज़्यादा ट्रस्टेबल बल्लेबाज हैं यार। शान मसूद से ज़्यादा इनके बल्ले से रन निकल रहे हैं और टी ट्वेंटी के लिहाजे से बहुत ही शानदार प्लेयर है। और ऑलराउंडर में भी आप आएंगे तो शादाब खान की जगह मोहम्मद नवाज है, लेकिन गेंदबाजी में यार मैं एक चेंज करना चाहूंगा। Tim Southee high one of the highest wicket takers, सात विकेटें निकाल चुके हैं और उनको मिस करना खतरे से खाली हो जाएगा यार। मतलब यहाँ पे काफी
मैं तो देखिए, अगर आप स्मॉल लीग कॉम्बिनेशंस में मुझसे पूछते तो मैं कहीं ना कहीं आप ये आपसे ये कहता कि यार एक विकेट कीपर कम कर दीजिए और विकेट कीपर में मैं आई थिंक फिन एलन को ड्रॉप करके एक गेंदबाज को ऐड करना चाहूँगा और वो होंगे टिम साउदी। तो वहाँ पे आई थिंक आपकी टीम जो है बैलेंस हो जाएगी, क्योंकि Tim Southee again I will say top wicket taker है और फिर ट्रेंट बोल्ट ने भी कहर आया हुआ है, तो ये दोनों गेंदबाज आपके लिए परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनते हैं।
टिम साउदी।
नसीम शाह और मोहम्मद वसीम जूनियर भी आपके लिए परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनते हैं, तो आई थिंक आपकी टीम कहीं ना कहीं पूरे तरीके से बैलेंस हो जाएगी। तो यहाँ पे आई थिंक ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत मदद करेगा टीम बनाने के अंदर। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि आपको ये जो छोटी सी वीडियो हम आपके लिए लेकर आए थे, छोटी सी आ, मैं कहूँगा एक रिकॉर्ड्स की एक प्रीव्यू हम आपके लिए लेकर आए थे, वो आपको यहाँ पे आ, जब आप टीम बनाएंगे फाइनल तो आपको मदद करेगा और इसी प्रकार आप अपना प्यार दिखाएंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा क्योंकि फाइनल टीम जो है आपको Telegram Channel पे ही मिलेगी टॉस के बाद। तो आपको आपसे रिक्वेस्ट है कि टॉस के बाद अगर आपको फाइनल टीम चाहिए, हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट्स आपको वहां पे टीम देते हैं, तो जल्दी से Telegram Channel का लिंक फॉलो करिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है। और साथ ही वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपना प्यार इसी प्रकार देते रहिएगा। और कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आप हमारी टीम्स में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, प्लेइंग इलेवन में आपको लगता है कि किसी में कुछ बदलाव हो सकता है तो जरूर हमें बताइएगा। तब तक अपना ख्याल रखें, stay healthy, stay safe, stay together. Thank you very much.